हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। एक बार फिर से आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल gyan sarita रोचक जानकारी में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं दाग धब्बा, झाई, मुहासे मिटाने का घरेलू उपाय। इसको बनाना बहुत ही आसान है। आप अपने घर पर रहकर बड़ी सरलता से इसको बना सकते हैं। इसको लगाने से आपका रंग भी साफ होगा, चेहरे पर चमक भी आएगी और दाग धब्बे, कील मुहासे सभी ख़त्म भी हो जाएंगे। इसको कैसे लगाना है, कैसे बनाना है, हम इस वीडियो के अंदर आपको सब कुछ बताएंगे। आप सभी लोग हमारे वीडियो पर बने रहिएगा और बनाना सीखिए फ्रेंड्स। इसके लिए हमें चाहिए होंगे एक नींबू और एक कप दूध। दूध हमारा नॉर्मल है, आप चाहे गाय का लीजिए, भैंस का लीजिए, चाहे पका हुआ हो या कच्चा हो, कैसा भी दूध हो, आपको एक कप दूध लेना है और आधा नींबू आपको चाहिए होगा। मैंने यहाँ पर आपको एक नींबू दिखाया है, हमें एक नींबू की ज़रूरत नहीं होगी, हमें आधा नींबू ही चाहिए। तो नींबू और दूध से हम इस नुस्खे को तैयार करेंगे। तो चलिए हम गैस को ऑन कर लेते हैं और गैस पे हम एक बर्तन रखेंगे। इसी बर्तन में हम जो हमारा एक कप दूध है उसको इसी में पलट देंगे और इसको धीमी आंच पे हम चला चला के पका लेंगे। इसको हम लगातार चलाते जाएंगे, स्लो फ्लेम पे रखना है हमें। तेज अगर फ्लेम पे आप रखेंगी तो ये जल जाएगा, क्योंकि दूध हमारा बहुत ज़्यादा नहीं है, सिर्फ एक कप है। तो ये बहुत ही आसानी से बहुत जल्दी से गाढ़ा हो जाएगा। हमें गाढ़ा होने तक इसको पकाते रहना है और चम्मच की मदद से इसको लगातार हिलाते रहना है। ये बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खा है फ्रेंड्स। आप इसको जब एक बार यूज़ करेंगी तो आपको फ़र्क नज़र आएगा। ये बहुत अच्छा है और इसको रात को सोते समय लगाया जाता है। सोने से पहले आप इसको लगा लीजिए। अगर आप सोने से पहले नहीं लगाना चाहती हैं तो आपको एक घंटा का टाइम देना होगा। एक घंटा पहले लगा के आप मुंह धो लीजिए और उसके बाद आप सो जाइए। तो देखिए कितनी जल्दी ये बनकर रेडी होता है। दूध हमारा गाढ़ा होने लगा है, लेकिन अभी जिस तरह हमें चाहिए उस तरह का दूध अभी ये नहीं हुआ है। अभी ये और थोड़ा सा गाढ़ा होगा। तो देखिए दूध हमारा गाढ़ा हो रहा है। लगातार आप इसको चलाते रहिए, जैसे आप खोया बनाते हैं उसी तरह से आपको ये दूध भी जलाना है खोए की तरह। ये देखिए गाढ़ा हो गया है, दूध हमारा गाढ़ा हो चुका है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और गर्म दूध में ही हमें डालना होगा नींबू, जो हमने आपको दिखाया था स्टार्टिंग में। तो ये नींबू हम डाल देंगे। तो हमें एक नींबू नहीं चाहिए, आधा नींबू हम पूरा निचोड़ेंगे इसमें और इसको लगातार हम चलाते जाएंगे। आधा नींबू हम पूरा निचोड़ देंगे और लगातार इसको चलाते जाएंगे।
दो मिनट में ये ठंडा हो जाएगा। गरम गरम में ही आपको नींबू डालना है, ना कि ठंडा होने के बाद। गरम गरम में जब आप नींबू डालेंगी तो इसका जो भी हमारा दवाई के रूप में हम इसको लेना चाहते हैं, हमारा पूरी तरह से बनकर रेडी होगा। ठंडे पे अगर हम डालेंगे तो हमारा नींबू अच्छे से मिक्स नहीं हो पाएगा और दूध अलग और नींबू अलग रहेगा। तो इसलिए गरम में डालेंगे तो नींबू और दूध एक में मिल जाएगा। आप लोग देख सकते हैं कि कितना बढ़िया ये हमारा पेस्ट बनकर रेडी हो गया है। और अब हम इसको किसी कटोरी में निकाल लेंगे और इसको कैसे अप्लाई करना है अभी मैं आपको वो भी बताऊंगी कि इसको कैसे अप्लाई करना है। ये हमारा पेस्ट पूरी तरह से ठंडा हो चुका है और अब हम इसको कटोरी में निकाल लेंगे। जैसे इसको बनाना आसान है उसी तरह से इसको लगाना भी आसान है फ्रेंड्स। आपको बिल्कुल भी उबन नहीं आएगी इसको लगाने पे, बिल्कुल भी आपका चेहरा चिपचिपाएगा नहीं और आपको अच्छी अच्छी से महक भी आएगी, नींबू की महक भी आपको आती रहेगी। तो इसको लगा भी सकती हैं आप और आसानी से बना भी सकती हैं। तो देखिए इसको कैसे अप्लाई करना है। आप इसको हाथ में लीजिए तो ये देखिए चिपक बिल्कुल भी नहीं रहा है। जो इसका मोटा मोटा सा होगा वो अपने आप झड़ जाएगा। आप उसको आसानी से झाड़ सकती हैं और इसको आप अपने चेहरे पर अप्लाई कर सकती हैं। अप्लाई करने के बाद ये झड़ जाता है। तो देखिए कैसे आप आपको मसाज करना है। सोने से पहले आप इसको लगा लीजिए तो रात भर आप सो जाइए इसको लगा के, नहीं तो अगर आप लगा के नहीं सोना चाहती हैं तो आप एक घंटा पहले लगाइए और उसके बाद मुंह पानी से धो लीजिए, ठंडे पानी से। चाहे तो आप किसी सूती कपड़े से अपना फेस पोंछ के भी सो सकती हैं। सुबह उठिए तब ठंडे पानी से अपना मुंह धो दिए। इसको लगाने से आपका रंग भी साफ होगा और चेहरे पर चमक भी आएगी। Thank you friends.